Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 28 फरवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारी daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो करंट अफेयर्स फंडा का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको बता दें, इस प्लान के तहत हम एक साल तक आपको जितना भी हमारा पीडीएफ मटेरियल है वो प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। बैंकिंग एग्जाम हो, एसएससी, रेलवे या फिर स्टेट पीसीएस, कोई भी एग्ज़ाम जिसमें जनरल अवेयरनेस या करंट अफेयर्स पूछी जाती है, सभी एग्ज़ाम्स के लिए हमारे पीडीएफ मटेरियल काफ़ी यूज़फुल है। तो इस प्लान को बाय करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में दिया गया है। और कोई भी अगर आपका डाउट होगा हमारे इस पीडीएफ कोड से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखेगा। एक महत्वपूर्ण बात और आपको बता दें कि ये भी जो भी हमारा पीडीएफ मटेरियल है, या तो आप हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप से आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। How many languages are there on language panel of Indian currency note? पूछ रहे हैं भारतीय करेंसी नोट के भाषा पैनल में कितनी भाषाएं हैं। ऑप्शंस हैं टेन, ट्वेल्व, फिफ्टीन या फिर सेवनटीन। तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। और इसी तरह के क्वेश्चंस यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो करंट अफेयर्स फंडा का टेलीग्राम चैनल आप जरूर ज्वाइन कर लीजिए, इसी नाम से है, करंट अफेयर्स फंडा नाम से। यहाँ पर हम डेली जो भी करंट अफेयर्स से संबंधित या फिर स्ट्रेटजी के संबंधित करंट अफेयर्स क्वेश्चन हैं वो डालते रहते हैं। What is the theme for 2023 National Science Day, February 28th? 2023 राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो कि 28 फरवरी को मनाया जा रहा है, इसकी थीम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, global science for global wellbeing. महत्वपूर्ण थीम है, याद रखिएगा। आपको जानना चाहिए हमारे देश में 28 फरवरी को हर साल नेशनल साइंस डे यानी कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है, क्योंकि यह वही दिन है जो हमारे देश के महान वैज्ञानिक सर सी वी रमन ने रमन इफेक्ट की खोज की घोषणा की थी। आपको बता दें, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने साल 1986 में ये घोषणा की कि हम 28 फरवरी को नेशनल साइंस डे के रूप में मनाएंगे। आपको बता दें, इस डिस्कवरी के लिए सर सी वी रमन को 1930 में नोबेल प्राइज़ भी प्राप्त हुआ।
2023 में नेशनल साइंस डे का थीम है global science for global wellbeing. हाल ही में हमने ये भी देखा था कि 27 फरवरी को वर्ल्ड एनजीओ डे मनाया जाता है, और लेकिन इसका थीम उस वक्त हमने मेंशन नहीं किया था। तो देखिए इसके दो थीम्स निकल कर आ रहे हैं। एक तो together for impact, innovate for change and for a just and sustainable world, और दूसरा थीम है role and influence of NGOs in advancing human rights, addressing social and environmental challenges and achieving sustainable development goals. Who is the new drugs controller general of India? Bharat के नए ड्रग्स कंट्रोलर जनरल कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है राजीव सिंह रघुवंशी। आपको जानना चाहिए राजीव सिंह रघुवंशी ये नए drugs controller general of India यानी कि डीसीजीआई बनाए गए हैं। आपको बता दें ये सेक्रेटरी कम साइंटिफिक डायरेक्टर हैं इंडियन फार्माकोपियो कमीशन में, और इनको तीन साल के पीरियड के लिए इस पद पर नियुक्त किया गया है, यानी कि 28 फरवरी 2025 तक। आपको जानना चाहिए वीजी सोमनी इनको रिप्लेस कर रहे हैं इस पद पर। वीजी सोमनी अगस्त 2019 से इस पद पर काबिज थे। डीसीजीआई के बारे में आपको जानना चाहिए, drugs control general of India ये central drugs standard control organisation के हेड होते हैं, और जो ये सीडीएससीओ है central drugs standard control organisation, ये हमारे देश में जो ड्रग्स की क्वालिटी है उसको इंश्योर करती है कि वो प्रॉपर बनी रहे। और आपको ये भी जानना चाहिए कोई भी नया ड्रग्स है या फिर कोई क्लिनिकल ट्रायल है उसको रेगुलेट करने की जिम्मेदारी भी इस सीडीएससीओ के पास है। Which country lifted the ICC T20 World Cup trophy for the sixth time, defeating South Africa in the final? किस देश ने फाइनल में दक्षिण अफ्रीका को हराकर छठी बार आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप ट्रॉफी जीती है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है ऑस्ट्रेलिया। आपको जानना चाहिए हम विमेंस क्रिकेट की बात कर रहे हैं और आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप संपन्न हो चुका है और इसे लगा इसे सिक्स्थ टाइम छठी बार ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। इन्होंने फाइनल में साउथ अफ्रीका को हराया है 19 रन से। आपको जानना चाहिए इस तरह से ऑस्ट्रेलिया की जो ये विमेंस टीम है इन्होंने थ्री पीट इसको कंप्लीट करा है। थ्री पीट मतलब लगातार तीन बार आपने जीता है 2018, 20 और 23 में। लिखा है ना, थ्री पीट का मतलब होता है to win a particular sporting championship three times specially consecutively. इनकी कैप्टन मेग लेनिन रही इन इवेंट्स में। Player of the series Australia की एशले गार्डनर रही। मोस्ट रन साउथ अफ्रीका के लौरा वॉलवार्ट ने बनाए हैं। मोस्ट विकेट्स इंग्लैंड की सोफी एक्लेस्टोन ने लिए हैं। आपको जानना चाहिए जो 2023 का ICC women's T twenty world cup रहा ये इस टूर्नामेंट का एट्थ एडिशन रहा। साउथ अफ्रीका में हुआ 10 फरवरी से 26 मार्च के बीच में, और जो फाइनल हुआ ये केप टाउन में हुआ है।
Exercise Cobra Warrior is scheduled from six March 2023 to twenty fourth March 2023 in which country? अभ्यास कोबरा वॉरियर 6 मार्च 2023 से 24 मार्च 2023 तक किस देश में आयोजित होना निर्धारित है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है यूनाइटेड किंगडम। आपको जाना चाहिए इंडियन एयरफोर्स कंटिंजेंट जिसमें 144 एयर वॉरियर्स हैं, ये यूनाइटेड किंगडम के लिए निकल चुके हैं, क्योंकि यूनाइटेड किंगडम की जो रॉयल एयरफोर्स है इनका वेडिंगटन एयरफोर्स बेस, यहाँ पर एक्सरसाइज कोबरा वॉरियर शेड्यूल्ड है। 6 मार्च से 24 मार्च के बीच में ये आयोजित की जाएगी। आपको बता दें एक्सरसाइज कोबरा वॉरियर एक मल्टीलेटरल एयर एक्सरसाइज है जिसमें कि Finland, Sweden, South Africa, America और सिंगापुर इनकी जो एयर फोर्स है वो भी पार्टिसिपेट कर रही हैं। आपको जानना चाहिए इंडियन एयरफोर्स यहाँ पर 5 Mirage 2000 fighters, 2 C seventeen Globemaster 3 और I L seven eight mid air refueller aircraft के साथ पहुँच रहा है। हाल ही हमने भी देखा था कि Indian air force exercise desert flag 8 में पार्टिसिपेट कर रही है यूएई में। What is India's rank in the 11th International Intellectual Property Rights Index 2023? ग्यारहवें अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा अधिकार सूचकांक 2023 में भारत का रैंक क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 42। आपको जानना चाहिए बात हम कर रहे हैं international intellectual property rights index की, 2023 का जारी कर दिया गया है और इस इंडेक्स का ये इलेवेंथ एडिशन है। टोटल 55 कंट्रीज़ को शामिल किया गया, इसमें से भारत की रैंक 42 है। आपको बताइए 2022 में भारत की रैंक 43 थी, वहीं 2021 में भारत की रैंक 40 थी। ये जो इंडेक्स है यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स का जो ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर है इसके द्वारा लॉन्च किया गया है। आपको जानना चाहिए जो एनुअल इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स है ये इवेल्युएट करता है कि जो वर्ल्ड की लीडिंग इकोनॉमीज हैं, 55 लीडिंग इकोनॉमीज हैं जिनका ग्लोबल जीडीपी 90% शेयर है, ये किस तरह से अपने आईपी राइट्स को प्रोटेक्ट करती हैं। टॉप परफॉर्मर की बात करें यानी कि टॉप 10 रैंक जिन्हें मिली है उसमें यूएस टॉप पर है, UK, France, Germany, Sweden, Japan, the Netherlands, Ireland, Spain and Switzerland. इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर रैंक्स दी गई है। क्लियर नहीं दिख रहा होगा पर इंडिया को मैंने मार्क किया हुआ है ब्लू पेन से। Which country's defense group H has signed an MOU with India's aerospace firm Hindustan Aeronautics at the International Defense Exhibition and Conference 2023? किस देश के रक्षा समूह एच ने अंतर्राष्ट्रीय रक्षा प्रदर्शनी और सम्मेलन 2023 में भारत की एरोस्पेस फर्म हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है यूएई।
देखिए जो एच है ये यूएई का एक लीडिंग डिफेंस ग्रुप है। इसने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है इंडिया की aerospace firm Hindustan Aeronautics Limited HAL के साथ। कहाँ पर किया है ये महत्वपूर्ण है, ये अपने आप में एक क्वेश्चन है कि international defence exhibition and conference 2023 कहाँ पर हुई है, तो ये अबू धाबी यूएई में हुई है और इसी दौरान ये एमओयू भी साइन किया गया। तो इसको आप एक अलग क्वेश्चन की तरह भी पढ़ सकते हैं कि international defence exhibition and conference 2023 कहाँ पर हुई। आपको जानना चाहिए जो ये एमओयू है ये किससे संबंधित है, तो ये मिसाइल सिस्टम्स और अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स यानी कि ड्रोन्स, इनके डिज़ाइन और डेवलपमेंट से संबंधित है। एच चाहता है कि जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स है इसके साथ मिलकर जो मिसाइल सिस्टम्स हैं और जो यूएवी हैं इनको डिज़ाइन किया जाए और उनको डेवलप किया जाए। Which city hosted a three day long Ellora Ajanta international festival? किस शहर ने तीन दिवसीय एलोरा अजंता अंतर्राष्ट्रीय उत्सव की मेजबानी की है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी औरंगाबाद। आपको जानना चाहिए तीन दिन का एलो, एलोरा अजंता इंटरनेशनल फेस्टिवल, इसका union minister of state for finance doctor Bhagwat Karad द्वारा सोनेरी महल, जो कि डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी औरंगाबाद महाराष्ट्र कैंपस में लोकेटेड है, यहाँ इनोग्रेट किया गया है। आपको जानना चाहिए एलोरा अजंता इंटरनेशनल फेस्टिवल उन्नीस सौ पिचासी से सेलिब्रेट किया जा रहा है। Which bank has launched a unified portal Fin for corporate customers? किस बैंक ने कॉर्पोरेट ग्राहकों के लिए एक एकीकृत पोर्टल फिन लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है कोटक महिंद्रा बैंक। देखिए प्राइवेट लेंडर कोटक महिंद्रा बैंक ने कोटक फिन नाम का एक यूनिफाइड पोर्टल लॉन्च किया है कॉर्पोरेट कस्टमर्स के लिए, जिसके तहत ये अपने payments, collections, trade and other services related to their bank accounts को ट्रैक कर सकते हैं। तो इसमें मल्टीपल लॉगिन्स की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ एक ही जगह पर मिल जाता है, कोई भी सर्विस हो। कोटक महिंद्रा की बात करें, सीईओ उदय कोटक है, हेडक्वार्टर्स मुंबई है, टैगलाइन है let's make money simple. Which North East city hosted the International Bioresource Conclave and Ethnopharmacology Congress? किस उत्तर पूर्व शहर ने अंतर्राष्ट्रीय जैव संसाधन कॉन्क्लेव और एथनोफार्माकोलॉजी कांग्रेस की मेजबानी की है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है इम्फाल। देखिए इम्फाल मणिपुर में जो सिटी कन्वेंशन सेंटर है, यहाँ पर कुछ कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई। एक तो है international bio research conclave, twenty second congress of the international society for ethnopharmacology and the tenth congress of society for ethnopharmacology. ये सभी इम्फाल मणिपुर में हुई है। थीम रहा रीइमेजिंग Ethnopharmacology, globalisation of traditional medicine. अच्छा, जो ये आप ये टर्म देख रहे हैं एथनोफार्माकोलॉजी, इसका मतलब होता है आप देखते हैं जो हमारे यहाँ एथनिक ग्रुप हैं, है ना, एथनिक कम्युनिटी है, ये लोग कुछ मेडिसिन यूज़ करते हैं, मतलब कुछ प्लांट्स हर्ब्स को मेडिसिन के तौर पर यूज़ करते हैं या फिर अदर मटेरियल्स को मेडिसिन के तौर पर यूज़ करते हैं, तो उन्हीं की साइंटिफिक स्टडी को बोलते हैं एथनोफार्माकोलॉजी। आपको जाना चाहिए institute of bio resources for sustainable institute of bio resources and sustainable development, ये इम्फाल मणिपुर में है। इसने इन कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किया है सोसाइटी फॉर एथनोफार्माकोलॉजी इंडिया और international society for ethnopharmacology Switzerland के साथ मिलकर। अच्छा, इसी दौरान जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह हैं, इन्होंने एक महत्वपूर्ण पॉइंट भी बताया, वो मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ। ये मैच द फॉलोइंग में पूछ लिया जाता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। पीसीएस एग्जाम हो या फिर कोई भी आपका एग्जाम हो स्टेट से संबंधित हो, वहाँ पर पूछ लिया जाता है, या फिर बैंक में ही पूछा जा सकता है जो सिंगल क्वेश्चन के तौर पर। देखिए, उन्होंने कहा कि भारत ने दो सालों में चार इंडिजिनस वैक्सीन्स बनाई हैं, तो इनके नाम देखिएगा और ये क्यों फेमस है ये जानिएगा, क्यों अलग हैं, क्यों यूनिक हैं। जॉयकोव डी ये वर्ल्ड की फर्स्ट एंड इंडिया की इंडियंसली डेवलप्ड डीएनए वैक्सीन है। कोर्बीवैक्सटिम ये इंडिया की फर्स्ट प्रोटीन सब यूनिट वैक्सीन है। जेमकोवैक ये वर्ल्ड की फर्स्ट एंड इंडिया की इंडियंसली डेवलप्ड एमआरएनए वैक्सीन है। और इनकोवैक ये वर्ल्ड की फर्स्ट एंड इंडिया की indigenously developed intranasal COVID nineteen vaccine है। अब कोई भी एग्जाम हो आपके यहाँ क्वेश्चन बन सकता है कि इनमें से कौन सी वर्ल्ड की फर्स्ट एंड इंडिया की इंडियसली डेवलप्ड एमआरएनए वैक्सीन है। तो ये चार ऑप्शंस आपके पास दे दिए जाएंगे, तो कन्फ्यूज़न हो जाएगा ना, इसलिए ये पॉइंट महत्वपूर्ण है। एक साथ आपको चारों वैक्सीन की जानकारी मिल गई है। साथ ही इन्होंने ये भी बताया कि इंडिया की जो बायो इकोनॉमी है ये 2022 में जहाँ 80 बिलियन यूएस डॉलर है, ये 2025 तक 150 बिलियन यूएस डॉलर पहुंच जाएगी और 2030 तक 300 बिलियन यूएस डॉलर हो जाएगी। ये ये आप याद रखिएगा, 2030 वाला जो टारगेट है 300 बिलियन यूएस डॉलर, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। Whereas Ministry of Ayush organised its first Chintan Shivir for Ayush. Ayush मंत्रालय ने अपना पहला चिंतन शिविर कहाँ आयोजित किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है काजीरंगा नेशनल पार्क। देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने अपना फर्स्ट चिंतन शिविर काजीरंगा नेशनल पार्क आसाम में आयोजित किया। इसे union minister of AYUSH Sarbananda Sonowal द्वारा इनोग्रेट किया गया है। यहाँ पर आपको आयुष मिनिस्ट्री के बारे में जानना चाहिए। देखिए, उन्नीस सौ पचानवे में ministry of health and family welfare के तहत department of Indian systems of medicine and homeopathy इसको स्टैब्लिश किया गया था। उसके बाद इसे रीनेम कर दिया गया डिपार्टमेंट ऑफ आयुष और 9 नवंबर 2014 को ये एक अलग ऑफिशियल मिनिस्ट्री बना दी गई, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष। तो पूछ लिया जाता है कि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष कब अस्तित्व में आई, तो आंसर होगा 2014 में।
For the first time ever, the year long commemoration of birth anniversary of Sant Sevalal Maharaj is being celebrated by the Ministry of Culture, Government of India. He is considered a social reformer and spiritual teacher of which community? Bharat सरकार के संस्कृति मंत्रालय द्वारा पहली बार संत सेवालाल महाराज की जयंती वर्ष भर मनाई जा रही है। उन्हें किस समुदाय का समाज सुधारक और आध्यात्मिक गुरु माना जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है बंजारा। देखिए, पहली बार बंजारा कम्युनिटी के spiritual and religious leader Sant Sevalal Maharaj की जो बर्थ एनिवर्सरी है ये पूरे साल मनाई जा रही है Ministry of Culture Government of India के द्वारा। आपको जाना चाहिए इनकी टू एट्टी फोर्थ जयंती हाल ही में मनाई गई है doctor Ambedkar International Centre New Delhi में छब्बीस सत्ताईस फरवरी को। आपको जाना चाहिए जो संत सेवालाल महाराज है इनका जन्म पंद्रह फरवरी सत्रह सौ उनतालीस को सुरगोंडाकोप्पा शिवमोगा डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटक में हुआ था और इनका जो समाधि स्थल है ये Manora taluka of Washim district of Maharashtra में स्थित है। Where has the Ministry of Tourism, Government of India organized snow marathon for the first time in association with Real Sports India? पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार ने रियल स्पोर्ट्स इंडिया के साथ मिलकर पहली बार स्नो मैराथन का आयोजन कहाँ किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है जम्मू एंड कश्मीर। देखिए, Ministry of Tourism Government of India ने रियल स्पोर्ट्स इंडिया और local administration amazing Bhaderwah tourism association के साथ मिलकर फर्स्ट स्नो मैराथन को ऑर्गेनाइज किया है भद्रवाह जम्मू में। आपको जानना चाहिए जो मैराथन है ये गुलडंडा से शुरू हुई और इसमें पाँच किलोमीटर, दस किलोमीटर, पच्चीस किलोमीटर तक के रनिंग ऑप्शंस रहे। जम्मू से ही संबंधित, जम्मू एंड कश्मीर से ही संबंधित आपको एक महत्वपूर्ण करंट अफेयर भी जानना चाहिए कि इंडिया टुडे टूरिज्म सर्वे ने जम्मू एंड कश्मीर टूरिज्म को best adventure tourism destination awards से सम्मानित किया है। Which of the following has joined hands with Alliance Insurance Brokers to provide insurance to delivery partners? Delivery partners को बीमा प्रदान करने के लिए निम्नलिखित में से किसने अलायंस इंश्योरेंस ब्रोकर्स के साथ हाथ मिलाया है? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है डुंजो डिलीवरी। देखिए, डुंजो डिलीवरी और अलायंस इंश्योरेंस ब्रोकर्स ने हाथ मिलाया है ताकि इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जा सके किसे? Formers national network of delivery partners. अब यहाँ पर जो फॉर्मर लिखा है ना, जब दो एंटिटी की बात होती है तो जो पहली एंटिटी है उसको फॉर्मर कहते हैं, जो दूसरी होती है उसको लेटर बोलते हैं। तो यहाँ पर लिखा है फॉर्मर, एपोस्ट्रोफी एस लिखकर, formers national network of delivery partner. इसका मतलब डुंजो डिलीवरी की बात कर रहे हैं, फॉर्मर वो है इन दोनों में। तो इसके जो डिलीवरी पार्टनर है उनको इंश्योरेंस प्रोवाइड कराएगा अलायंस इंश्योरेंस ब्रोकर्स। तो इसके तहत अलायंस इंश्योरेंस ब्रोकर्स ये इंश्योरेंस प्रोटेक्शन देगा लगभग बीस हज़ार डिलीवरी पार्टनर्स जो हैं डुंजो डिलीवरी के उन सभी को।
Thomas Cook India Limited and which merchant platform have partnered with NPCI to enable payments via UPI for foreign nationals from G20 countries? Thomas Cook India Limited और किस मर्चेंट प्लेटफॉर्म ने जी ट्वेंटी देशों के विदेशी नागरिकों के लिए यूपीआई के माध्यम से भुगतान को सक्षम करने के लिए एनपीसीआई के साथ साझेदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी है पाइन लैब्स। देखिए पाइन लैब्स और थॉमस कुक इंडिया लिमिटेड इन्होंने पार्टनरशिप की है National Payments Corporation of India NPCI के साथ, ताकि जी ट्वेंटी कंट्रीज से जो फॉरेन नेशनल्स भारत आ रहे हैं वो यूपीआई के थ्रू पेमेंट्स कर सके। पाइन लैब्स जिसका हेडक्वार्टर्स नोएडा में, इसके सीईओ बी अमरीश राव हैं। ये इस ये एक इंडियन कंपनी है जो financing and retail transaction technology provide कराती है। थॉमस कुक इंडिया लिमिटेड की बात करें तो एक ट्रैवल एजेंसी हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और कई तरह की ट्रैवल सर्विसेज प्रोवाइड कराती है, जैसे foreign exchange, international domestic holidays, visas, passports, travel insurance, नाम आपने सुना ही होगा। Which health insurance has announced the launch of health insurance policy Reassure 2.0? किस स्वास्थ्य बीमाकर्ता ने स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी रीअश्योर 2.0 शुरू करने की घोषणा की है? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन है नीवा बुपा। देखिए नीवा बुपा हेल्थ इंश्योरेंस ने अनाउंस किया है कि हमने एक हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लॉन्च की है Reassure 2.0। The first of its kind indemnity plan offers lock-in of entry age until a policyholder makes his her first claim, thereby helping customer save a premium. देखिए इसमें क्या इन्होंने नया दिया है। एक्चुअली क्या होता है ना, जैसे आप आपने पच्चीस वर्ष की उम्र में हेल्थ इंश्योरेंस लिया है, है ना, उसका कुछ प्रीमियम प्रीमियम जाएगा, लेकिन ये नहीं है कि वो प्रीमियम आपका सेम रहेगा। जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती है तो एज अलग अलग एज ब्रैकेट के तौर पर प्रीमियम जाता रहता है। तो जैसे 25 के हैं, फिर आप अगर 35 के पहुंच जाएंगे या फिर आप 30 के पहुंच जाएंगे, 27 के, तो आपका प्रीमियम थोड़ा चेंज होता रहता है, प्रीमियम बढ़ता रहता है जैसे जैसे आप ओल्डर होते जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने क्या बताया, इस पॉलिसी में ये लिख रहे हैं कि हमने क्या है आपका जो एंट्री एज है उसको लॉक कर दिया है। कब तक के लिए? जब तक आप अपना फर्स्ट क्लेम नहीं करते, यानी कि 35 साल में मान मान लो आपने 25 साल में ये इंश्योरेंस लिया और आपने 45 साल तक भी क्लेम नहीं किया, तब तक भी 25 से 45 तक आप जो 25 साल की उम्र में जो आप प्रीमियम दे रहे थे ना, वही 45 साल तक आप देते रहेंगे। और 45 साल की उम्र में जहां आपने पहली बार अपना क्लेम किया, उसके बाद फिर जो 45 साल की एज ब्रैकेट में जो प्रीमियम होता है वो आपको देना पड़ेगा। नीवा बूपा हेल्थ इंश्योरेंस के MD and CEO Krishnan Ramachandran है। Name the defence secretary who has been given an extension in service till October next year. रक्षा सचिव का नाम बताइए जिन्हें अगले साल अक्टूबर तक विस्तार दिया गया है। ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है अरामने गिरिधर। देखिए appointments committee of the union cabinet ने जो secretary of department of defence है अरामने गिरिधर, इनका जो कार्यकाल है उसको एक्सटेंड कर दिया गया है, वो भी इनके सुपर एनुएशन से आगे, यानी कि रिटायर होने वाले हैं उससे भी आगे का इनको जो है कार्यभार दे दिया गया है। ये इस साल जून में रिटायर होने वाले थे साठ साल पे, लेकिन अब जो इनका ये कार्यकाल है ये इकतीस अक्टूबर 2024 तक कर दिया गया है।
The Reserve Bank of India has imposed a monetary penalty of 1 lakh rupees on which city based Vyaparik Audyogik Sahakari Bank Limited. भारतीय रिजर्व बैंक ने किस शहर स्थित व्यापारिक औद्योगिक सहकारी बैंक लिमिटेड पर एक लाख रुपए का मौद्रिक जुर्माना लगाया है? सही आंसर ऑप्शन बी इंदौर है। देखिए, आपको जानना चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है व्यापारिक औद्योगिक सहकारी बैंक लिमिटेड जो कि इंदौर मध्य प्रदेश में है। किसे लगाई है? For contravention of non adherence with the direction issued by RBI to urban cooperative banks on exposure norms and statutory other restrictions urban cooperative banks and investments by primary urban cooperative bank. ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं है, केवल इतना याद रखें एक लाख रुपए की किस पर लगाई है और ये कहाँ पर स्थित है। इसी तरह से दूसरा देखें हम तो आरबीआई ने मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है चार लाख रुपए की Rajkot commercial cooperative bank limited. ये तो आप जानिए गए नाम से ही कि कहाँ पर है, राजकोट गुजरात में है। What was the bank credit growth in December 2022 as per the quarterly statistics on deposits and credit of scheduled commercial banks released by the RBI? RBI द्वारा जारी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों के जमा और ऋण पर तिमाही आंकड़ों के अनुसार दिसंबर 2022 में बैंक क्रेडिट ग्रोथ कितनी थी? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 16.8%। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने दिसंबर 2022 के लिए quarterly statistics on deposits and credit of scheduled commercial banks इसको रिलीज कर दिया है। इसकी हाईलाइट्स देखेंगे तो जो बैंक क्रेडिट ग्रोथ है ये दिसंबर 2022 के लिए 16.8% रही, वहीं इससे पहले वाले क्वार्टर में 17.2% थी और पिछले साल दिसंबर में 8.4% थी। अगर हम देखें जो क्रेडिट में ग्रोथ हुई है ये मेट्रोपॉलिटन सेंटर्स में जो बैंक ब्रांचेस हैं उनमें ज़्यादा देखी गई, लगभग 7% जो टोटल क्रेडिट है उसमें 60% की ग्रोथ इन मेट्रोपॉलिटन सेंटर में देखी गई है और इन्होंने 17.2% राइज भी रिकॉर्ड किया है लेंडिंग के मामले में। पब्लिक सेक्टर बैंक्स की जो क्रेडिट पोर्टफोलियो है वो 15.7% से बढ़ा है कैलेंडर ईयर 2022 में, जबकि 2021 में केवल 4.7% था। प्राइवेट सेक्टर बैंक की बात करें, इनका पब्लिक सेक्टर बैंक से ज़्यादा ही है जो क्रेडिट पोर्टफोलियो है 19.1%, जबकि एक साल पहले 13.1% था। वहीं अगर हम एग्रीगेट डिपॉजिट्स की बात करें तो 10.3% से बढ़ा है दिसंबर 2022 में और 13.2% ग्रोथ टर्म डिपॉजिट में देखा गया है। करंट डिपॉजिट में ग्रोथ 4.6% परसेंट रही, सेविंग्स डिपॉजिट्स में ग्रोथ 7.3% रही है। Deposit mobilisation by public sector banks 8.8% growth देखने के लिए मिली है। हालांकि जो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स की डिपॉजिट ग्रोथ है 13.2 उससे कम ही है पब्लिक सेक्टर बैंक्स की।
All India credit deposit ratio ये 75.9% रहा दिसंबर 2022 में, जबकि ये जो है 100% से ऊपर रहा आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु और तेलंगाना में। तो ये आप याद रखिएगा, ये सभी जो हाईलाइट्स हैं। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। What is IRRBB, interest rate risk in the banking book. Actually RBI ने हाल ही में जो IRRBB है इसके मैनेजमेंट, मेजरमेंट, गवर्नेंस संबंधित कुछ सर्कुलर जारी किए, इसलिए चर्चा में था। सर्कुलर आप पढ़ सकते हैं, मैंने पढ़ा तो मुझको कुछ महत्वपूर्ण उसमें लगा नहीं, केवल यही लगा कि IRRBB की फुल फॉर्म क्या होती है ये आपको जाननी चाहिए। Where was the inaugural I2U2 business forum held on 22nd February 2023, Abu Dhabi, UAE? Which edition of the Asia Economic Dialogue was held from 23rd to 25th February 2023 in Pune? 7th. Which bank on Feb 2022-23 has announced a partnership with PayNow, the online payment system of the city state for cross-border payments? Answer is SBI. The 41st meeting of the Monetary Policy Committee constituted under Section 45ZB of the Reserve Bank of India Act 1934 was held during Feb 6 to 8 2023. आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, इसी तरह से पार्टिसिपेट आप करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। When is the rare disease day celebrated? Which IIM organized the Y20 consultation event at its campus? In a first, Indian submarine INS Sindhu Keshari docked in which country? Who has been appointed as CEO of Oxford University Hospitals NHS Trust? Which agency will be operating Baba Saheb Ambedkar Yatra Tour Package under Dekho Apna Desh initiative? Which countries had launched the International Drought Resilience Alliance at the COP27 to the UNFCCC at Sharm el Sheikh, Egypt? पिछले साल का करंट अफेयर है, बताइएगा। तो इन छह क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में आप जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही करंट अफेयर्स फंडा को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। आज का इस सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.